दिवाली और छट पूजा के लिए देश भड से लोग अपने अपने घरों के लिए निकल रहे हैं कुछ ने महीनों पहले ही रिजर्वेशन करा लिया तो कुछ बिना टिकट किसी तरह अपने घर पहुचने की जुगत में है इस बीच महारास्टर में मुंबे में बांदरा रेल्व स्टेशन पर अफरात तफरी मच गई इस भगदर में नौ यात्री घायल हो गए जिन में से दो लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है रिपोर्ट्स के मताबिक बांदरा से गोरखपुर जाने वाली ट्रेन संख्या बाइस नौसो इकिस यात्रा करने के लिए आये लोगों की भीड इतनी थी कि भगदर मच गई हाथसा स्ट्रेशन की प्लाट्फॉर्म नंबर वन पर हुआ था भगदर में घायल हुई यात्रीों को बांदरा के बावस्त बताल में भरती कराया गया है नौ यात्रीों में से साथ की सितिती स्थिर बताई जा रही है जबकि दो यात्रीों की सितिती गंभीर है अब इस सब के बाद सियासत तेज हो गई है और अब प्लेटफॉर्म पर विवस्था ठीक न होने का आरोप लगाए जा रही है रेलवे प्रशासन पर आरोप लगा है कि स्टेशन पर सुरक्षा के इंतजाम नहीं है प्लेटफॉर्म पर कुछ आरपियस जवान मौजूद है जो कतार में लगाने का अनरोथ करते हैं हाला कि ट्रेन आने पर कोई लाइन नहीं दिखती लोग ट्रेन के कोच में घुसने के लिए एक दूसरे पर चड़ने लगते हैं लोग एक दूसरे को पीछे खीशते हुए खुद डिब्बे में गुसने की होड लगाए हुए थे भगदर के बाद देखा गया कि लोगों के कपड़े तक फट चुके थे किसी के शर्ट फटी तो किसी की बैट सारा सामान बिखरा पड़ा मिला प्लेटफॉर्म पर जगा जगा खून पड़ा है जिस से अंदाजा लगाया जा सकता है कि भगदर में लोगों को गंबिर चोटे भी आई है आपको बता दें पश्चिमी रेलवे के CPRO विनीद अभिशेक ने बताया कि ट्रेन नंबर 22921 मुंबई से गोरगपूर के लिए चलाई जाती है इस ट्रेन के सारे डब्बे जनरल होते हैं ट्रेन को 5 बच के 15 मिट पर चलना था लेकिन त्योहार के सीजन में ये तैय किया गया कि ट्रेन को प्लेटफॉर्म पर 2-3 घंटे पहले ही लाकर खड़ा कर दिया जाए ताकि लोग आराम से चड़ सकें हालाकि प्लेटफॉर्म पर आने से पहले ही लोगों ने गाड़ी में चड़ना शुरू कर दिया रेल गाड़ी चालू हालत में थी जब लोगों ने उसके अंदर चड़ना शुरू किया जिसकी वज़ा से ये हाथसा हुआ CPRO विनीद अभिशेक ने ये भी बताया कि पिछले साल के मुकाबले इस बार कई ज्यादा होलीड स्पेशल ट्रेन चुलाई गई है केवल मुंबई से ही देशबर के अलग-अलग स्टेशनों के लिए 87 ट्रेन चल रही है फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही बागी तवाम जानकारी जानने के लिए देखते रही है ABP Live मैतिया आपके साथ खुशी चौधरी